प्रिय छात्रों, आपका हमारे इस चैनल में स्वागत है। आज हम समझेंगे कि वास्तविक संख्याओं पर संक्रियाएँ किस तरह से की जाती हैं। मैंने आपको बताया था कि वास्तविक संख्याओं के अंतर्गत परिमेय संख्याएँ होती हैं और अपरिमेय संख्याएँ होती हैं। आज हम जानेंगे कि इन परिमेय संख्याओं और अपरिमेय संख्याओं में संक्रियाएँ किस तरह से होती हैं। हम जानते हैं कि गणित में चार तरह की संक्रियाएँ होती हैं और वे संक्रियाएँ हैं जोड़ना, घटाना, गुणा और भाग। ये चारों तरह की संक्रियाओं को हम गणित में लागू करते हैं और परिमेय संख्याओं व अपरिमेय संख्याओं में भी इन्हें लागू किया जा सकता है। देखिए क्या होता है, जैसे कोई परिमेय संख्या है और अपरिमेय संख्या है, ये अलग-अलग तरीके से एक दूसरे से जुड़ भी सकती हैं, कम भी हो सकती हैं। इन दोनों का एक दूसरे के साथ गुणा हो सकता है या एक का दूसरे के साथ भाग हो सकता है। तो सभी स्थितियों को हम एक-एक करके देखते हैं। देखिए यहाँ पर बहुत सारी परिस्थितियाँ लिखी हुई हैं, मैं आपको बता देता हूँ। पहली परिस्थिति है कि एक परिमेय संख्या दूसरी परिमेय संख्या के साथ जुड़े, अर्थात उनके बीच में जोड़ की संक्रिया हो, तब इस स्थिति में क्या होता है, जो मान प्राप्त होता है, अंतिम परिणाम जो हमें प्राप्त होता है वो एक परिमेय संख्या ही होती है। क्या होती है? परिमेय संख्या। फिर से बता देता हूँ, दो परिमेय संख्याएँ जब जुड़ती हैं तो हमें परिणाम परिमेय संख्या के रूप में ही प्राप्त होता है। जब कोई परिमेय संख्या किसी परिमेय संख्या से घटती है, अर्थात दोनों के बीच में घटाने की क्रिया हम करते हैं, तब परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। तीसरी स्थिति है, जब एक परिमेय संख्या का दूसरी परिमेय संख्या से गुणा होता है तब भी हमें परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। और जब एक परिमेय संख्या को हम दूसरी परिमेय संख्या से भाग देते हैं, लेकिन इसमें शर्त ये होती है कि जिससे हम भाग देते हैं वह संख्या शून्येतर होनी चाहिए, अर्थात शून्य को छोड़कर वो परिमेय संख्या होनी चाहिए, तब हमें परिणाम परिमेय संख्या ही प्राप्त होता है। अब हमने यहाँ पर कहा कि जिससे हम भाग देते हैं वह संख्या शून्येतर होनी चाहिए।
हमने ऐसा क्यों कहा? ऐसा इसलिए कहा क्योंकि हम जिससे भाग दे रहे हैं वह परिमेय संख्या यदि शून्य हो गई तो हमें शून्य से भाग देना पड़ेगा और जो परिणाम हमें प्राप्त होगा वह अनंत के रूप में प्राप्त होगा। कैसा प्राप्त होगा? अनंत परिणाम प्राप्त होगा। कहने का आशय यह है कि हम किसी परिमेय संख्या को या किसी भी संख्या को शून्य से भाग नहीं दे सकते, इसलिए यहाँ पर हमने लिखा है शून्येतर परिमेय संख्या। तो हमने देखा यहाँ पर कि कोई भी परिमेय संख्याएँ हों, दो परिमेय संख्याएँ, उनके बीच में कोई भी संक्रिया हम कर लें, चाहे जोड़ने की संक्रिया कर लें, चाहे घटाने की करें, चाहे गुणा की करें, चाहे भाग की करें, हर स्थिति में हमें अंतिम परिणाम जो प्राप्त होता है वह परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। और इसीलिए कहते हैं कि जोड़ना, घटाना, गुणा और भाग के सापेक्ष परिमेय संख्याएँ संवृत होती हैं। कैसी होती हैं? संवृत होती हैं, यानी कि क्लोज्ड होती हैं। क्योंकि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच हम संक्रिया कर रहे हैं तो अंतिम परिणाम हमें परिमेय संख्या ही प्राप्त हो रहा है। और जब ऐसा होता है तो हम कहते हैं कि ये जो परिमेय संख्याएँ हैं वो कैसी हैं? संवृत यानी कि क्लोज्ड हैं। अगली परिस्थितियाँ देखते हैं। यहाँ पर एक अपरिमेय संख्या का दूसरी अपरिमेय संख्या के साथ हम जब जोड़ करते हैं तो हमें अंतिम परिणाम या तो परिमेय संख्या भी प्राप्त हो सकती है या फिर अपरिमेय संख्या भी प्राप्त हो सकती है। यदि हम एक अपरिमेय संख्या को दूसरी अपरिमेय संख्या से घटाते हैं तो अंतिम परिणाम हमें परिमेय संख्या भी प्राप्त हो सकती है और अपरिमेय संख्या भी प्राप्त हो सकती है। जब हम एक अपरिमेय संख्या को दूसरी अपरिमेय संख्या से गुणा करते हैं तो अंतिम परिणाम हमें परिमेय संख्या के रूप में भी प्राप्त हो सकता है और अपरिमेय संख्या के रूप में भी प्राप्त हो सकता है। जब एक अपरिमेय संख्या को दूसरी अपरिमेय संख्या से हम भाग देते हैं तो अंतिम परिणाम हमें परिमेय संख्या के रूप में भी प्राप्त हो सकता है, चाहे अपरिमेय संख्या के रूप में भी प्राप्त हो सकता है। कुल मिलाकर कहने का आशय यह है कि हम दो अपरिमेय संख्याओं के बीच में जब संक्रिया करते हैं तो हमें परिणाम परिमेय संख्या भी प्राप्त हो सकती है या फिर अपरिमेय संख्या भी प्राप्त हो सकती है। ठीक है, आगे देखते हैं। तीसरी स्थिति है कि जब हम एक अपरिमेय संख्या को दूसरी परिमेय संख्या से या तो जोड़ें या घटाएँ या गुणा करें या फिर भाग दें, तो इस स्थिति में क्या होता है, जो अंतिम परिणाम होता है वो हमेशा अपरिमेय संख्या ही होती है। आप देख पा रहे हैं, देखिए मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ।
एक अपरिमेय संख्या को हम दूसरी अपरिमेय संख्या से जब जोड़ते हैं तो हमें अपरिमेय संख्या प्राप्त होती है। एक अपरिमेय संख्या से किसी परिमेय संख्या को जब हम घटाते हैं तो अपरिमेय संख्या प्राप्त होती है। अपरिमेय संख्या में किसी परिमेय संख्या जो कि शून्येतर हो, अर्थात शून्य ना हो, से गुणा करते हैं तो अपरिमेय संख्या प्राप्त होती है। और जब अपरिमेय संख्या में परिमेय संख्या जो कि शून्य ना हो से भाग देते हैं तो अपरिमेय संख्या प्राप्त होती है। तो हमने यहाँ पर सभी स्थितियाँ देखा कि कैसे किसी परिमेय संख्या या अपरिमेय संख्या को किसी अन्य परिमेय या अपरिमेय संख्या से संक्रिया करने पर हमें किस तरह के परिणाम प्राप्त होते हैं, अर्थात वो संख्या जो होती है वो परिमेय प्राप्त होती है कि अपरिमेय प्राप्त होती है। आप इसको नोट कर सकते हैं। अब हम इनके उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर सभी स्थितियों के उदाहरण लिखे हुए हैं। पहली स्थिति है किसी परिमेय संख्या में दूसरी परिमेय संख्या को जोड़ना। इस स्थिति में क्या होता है, परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। यहाँ पर उदाहरण लिखा है, ये एक परिमेय संख्या है और तीन बटे चार एक दूसरी परिमेय संख्या है। जब हम इनको जोड़ते हैं तो हमें अंतिम परिणाम परिमेय संख्या ही प्राप्त हो रहा है। अगला उदाहरण है परिमेय संख्या में से दूसरी परिमेय संख्या को घटाना। इस स्थिति में भी हमें परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। यहाँ पर उदाहरण है, एक बटे दो एक परिमेय संख्या है और तीन बटे चार दूसरी परिमेय संख्या है। इनको हम घटा रहे हैं, यानी कि एक बटे दो में से तीन बटे चार को हम कम कर रहे हैं, तब इस स्थिति में ये परिमेय संख्या प्राप्त होती है जो कि ऋणात्मक है। ठीक है, अगला उदाहरण देखते हैं। एक परिमेय संख्या को दूसरी परिमेय संख्या से गुणा करना, इस स्थिति में परिणाम परिमेय संख्या ही प्राप्त होता है। जैसे एक बटे दो को हम तीन बटे चार से जब गुणा करते हैं तो जो परिणाम प्राप्त हो रहा है हमें वह भी कैसा है, परिमेय संख्या के रूप में है। अगला उदाहरण देखते हैं। एक परिमेय संख्या है, उसको दूसरी परिमेय संख्या से भाग देते हैं और ये दूसरी परिमेय संख्या शून्येतर है, अर्थात शून्य नहीं है, तब इस स्थिति में भी अंतिम परिणाम परिमेय संख्या के रूप में प्राप्त होता है। यहाँ पर हम एक बटे दो को तीन बटे चार से भाग दे रहे हैं तो हमें दो बटे तीन जो संख्या है वो प्राप्त हो रही है और यह एक परिमेय संख्या है। भाग करने के लिए क्या किया जाता है, एक बटे दो भाग लिखा है तीन बटे चार, तो भाग को गुणा में परिवर्तित करके और इसको इसका अंश हर बना लेते हैं और हर को अंश बना लेते हैं, आपको तो पता है, और इस तरह से हम संक्रिया कर लेते हैं। चार बटे तीन दूनी छः, ये जब कटेंगे तो दो बटे तीन हमें प्राप्त हो रहा है।
अगला उदाहरण देखते हैं। अपरिमेय संख्या को अपरिमेय संख्या के साथ जब हम जोड़ते हैं तो परिणाम जो है वो परिमेय संख्या के रूप में भी प्राप्त हो सकता है और अपरिमेय संख्या के रूप में भी प्राप्त हो सकता है। जैसे यहाँ पर दो अपरिमेय संख्याएँ हैं, वर्गमूल दो और वर्गमूल दो। जब इनको हम जोड़ते हैं तो दो वर्गमूल दो प्राप्त होता है और वर्गमूल दो का मान रखने पर हमें यह संख्या प्राप्त होती है और यह भी एक कैसी संख्या है, अपरिमेय संख्या है। और इस स्थिति में जब हम दो अपरिमेय संख्याओं को जोड़ते हैं तब परिमेय संख्या भी प्राप्त हो सकती है। आगे देखते हैं, अपरिमेय संख्या में से अपरिमेय संख्या को घटाना, क्या करना, घटाना। इस स्थिति में क्या होता है, परिणाम परिमेय संख्या भी हो सकती है और अपरिमेय संख्या भी हो सकती है। यहाँ पर दो अपरिमेय संख्याएँ हैं, वर्गमूल तीन और वर्गमूल दो। जब हम वर्गमूल दो को वर्गमूल तीन से घटाते हैं तो इस स्थिति में हमें ये जो परिणाम प्राप्त हो रहा है ये अपरिमेय संख्या के रूप में प्राप्त हो रहा है। और दूसरे उदाहरण में हमने क्या किया, वर्गमूल तीन को वर्गमूल तीन से घटा दिया, तो इस स्थिति में जो संख्या प्राप्त हो रही है वो परिमेय संख्या का उदाहरण है। तो इस तरह से अपरिमेय संख्या में से अपरिमेय संख्या को घटाने पर परिमेय संख्या भी प्राप्त हो सकती है और अपरिमेय संख्या भी प्राप्त हो सकती है। अगला उदाहरण देखते हैं। अपरिमेय संख्या में जब हम अपरिमेय संख्या का गुणा करते हैं तब भी परिमेय संख्या या फिर अपरिमेय संख्या हमें प्राप्त हो सकती है। यहाँ पर वर्गमूल तीन है जो कि एक अपरिमेय संख्या है और ये भी एक अपरिमेय संख्या है। जब दोनों का हम गुणा करते हैं तो हमें परिमेय संख्या प्राप्त हो रही है। अगला उदाहरण है अपरिमेय संख्या में अपरिमेय संख्या का भाग देना। इस स्थिति में भी क्या होता है, परिमेय संख्या या अपरिमेय संख्या कोई भी संख्या हमें प्राप्त हो सकती है। यहाँ पर हमने इन दोनों का भाग किया है तो यहाँ पर हमें जो संख्या प्राप्त हुई है वो परिमेय संख्या है। आगे देखते हैं, परिमेय संख्या को जब हम अपरिमेय संख्या से जोड़ते हैं या फिर अपरिमेय संख्या को परिमेय संख्या से जब जोड़ते हैं तो हमें अंतिम परिणाम अपरिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। वर्गमूल तीन एक अपरिमेय संख्या है और दो एक परिमेय संख्या है। जब इनको हम जोड़ते हैं तो हमें जो अंतिम परिणाम प्राप्त हो रहा है वो कैसा है, अपरिमेय संख्या है। अगला उदाहरण, अपरिमेय संख्या में से परिमेय संख्या को घटाना। यहाँ पर हम घटा रहे हैं, इस स्थिति में भी परिणाम अपरिमेय संख्या ही प्राप्त होगा। यहाँ पर एक अपरिमेय संख्या है वर्गमूल तीन और परिमेय संख्या है एक। जब हम इनको घटा रहे हैं तो जो हमें परिणाम प्राप्त हो रहा है वो अपरिमेय संख्या का उदाहरण है।
अगला उदाहरण देखते हैं। अपरिमेय संख्या में परिमेय संख्या का गुणा। इस स्थिति में भी हमें अपरिमेय संख्या प्राप्त होती है। जैसे यहाँ पर वर्गमूल तीन एक अपरिमेय संख्या का उदाहरण है और दो परिमेय संख्या का उदाहरण है। जब हम इन दोनों का गुणा करते हैं तब ये संख्या प्राप्त हो रही है और ये भी कैसी है, अपरिमेय संख्या है। अगला उदाहरण, अपरिमेय संख्या में दूसरी परिमेय संख्या का भाग देना। ये शून्येतर होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए? शून्येतर, क्योंकि यदि ये शून्य रहेगी तो ये फिर कैसा हो जाएगा? अनंत हो जाएगा। अपरिमेय संख्या में हम शून्य का भाग देंगे तो इसका मान कितना आएगा? अनंत। तो मैं ये बता रहा था कि अपरिमेय संख्या में जब हम परिमेय संख्या का भाग करेंगे तो हमें अंतिम परिणाम अपरिमेय संख्या प्राप्त होगी। जैसे यहाँ पर हम इस अपरिमेय संख्या का इस परिमेय संख्या से भाग कर रहे हैं और हमें अंतिम परिणाम अपरिमेय संख्या के रूप में प्राप्त हो रहा है। कैसा हो रहा है? अपरिमेय संख्या के रूप में प्राप्त हो रहा है। यहाँ पर दशमलव आठ आना चाहिए, दशमलव आठ। अब आपके लिए एक प्रश्न है और वह प्रश्न यह है कि पाई में किसी भी संख्या को जोड़ने, घटाने या फिर किसी शून्येतर संख्या से गुणा या भाग करने पर जो संख्या प्राप्त होगी वह परिमेय होगी या फिर अपरिमेय। देखिए, मैं आपको बता देता हूं कि पाई में यानी कि बाईस बटे सात में किसी भी संख्या को यदि हम जोड़ते हैं, घटाते हैं या फिर किसी शून्येतर संख्या से यानी कि जो संख्या शून्य नहीं है ऐसी संख्या से गुणा या भाग करते हैं, तब हमें जो संख्या प्राप्त होगी वह हमेशा अपरिमेय संख्या ही होगी। इसको आप याद रखिएगा। फिर से बता देता हूं कि पाई में किसी भी संख्या को जोड़ने, घटाने या फिर किसी भी शून्येतर संख्या से गुणा या भाग करने पर हमें अपरिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। तो छात्रों, आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद।